नमस्कार दोस्तों, आप सबके भीतर बैठे हुए भगवान को, ईश्वर को, माता रानी को प्रणाम करता हूँ। आज से दोस्तों एक नियम बनाएं, प्रॉब्लम नहीं सॉल्यूशन की बात करें, समस्या नहीं समाधान की बात करें, तो आप दूसरों का जीवन भी आनंदित करेंगे, अपना जीवन भी आनंदित करेंगे। ये आध्यात्मिकता का बहुत बड़ा नियम है कि समाधान ढूंढना, पॉजिटिव दृष्टि रखना। हम कभी कभी हमें पता होता है ये प्रॉब्लम है, पर उस प्रॉब्लम की बात हम तभी करेंगे पांच लोगों के सामने जब वो दूसरे डाउन होते हों। जा किसी को मिलने गए हैं, हम उसको कहेंगे तो ऐसी बात कि चिंता ना करो, कोई बात नहीं, पर हम सोल्यूशन की बात कोई नहीं करेंगे। और दूसरा व्यक्ति कभी कभी इतना डाउन फील करता है कि उसके घर की बेल होती है, उनको लगता है कि अभी कोई और लेक्चर देने के लिए आ गया, व्यक्ति और कमजोर हो जाता है। पर आप उसका बहुत दंड भोगते हो। आप ऐसा सोचते हो कि किसी की दुखती रग में हाथ रख दिया तो हमने उसको सोल्यूशन दे दिया। नहीं, ऐसा नहीं करना है। इसी से आप ध्यान की आगे की क्लास में जाओगे, इसी से आप परमात्मा के चरणों में जाओगे, इसी से आप guru कृपा प्राप्त करोगे, इसी से आप माँ की कृपा प्राप्त करोगे। जैसे कितनी भी बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम हो, आप ऐसे सोचें कि बीस साल से अंधेरा हो, सदियों से अंधेरा हो, हम अंधेरे की बात कितनी करेंगे ना। एक छोटा सा दिया वो सौ साल के अंधेरे को भी काट सकता है। और जैसे ही प्रकाश आता है, अंधेरा वहां से भागना शुरू हो जाता है। मेरे गुरु महाराज कहा करते थे, सुनने में बहुत अच्छा लगता था, पर जब से उस पर ऊपर क्रियात्मक रूप से काम करना शुरू किया, आप लोगों से करवाया, बहुत अच्छा रिजल्ट मिला। आपको तो याद होगा क्या कहते थे वो, गरीबी दूर नहीं की जा सकती, अमीरी लाई जा सकती है। बीमारी दूर नहीं की जा सकती, तंदुरुस्ती लाई जा सकती है।
अंधेरा दूर नहीं किया जा सकता, रोशनी लाई जा सकती है। उदासी दूर नहीं की जा सकती, शांति लाई जा सकती है। परेशानी दूर नहीं की जा सकती, खुशी लाई जा सकती है। आपको लगता है कि कोई व्यक्ति बीमार है तो उसकी बीमारी की बात ना करके उसकी जीवन में जो प्राप्तियां की उसने उसकी बात करो, जो उसने दूसरों को खुशियां दी उसकी बात करो। वो एज ए अच्छा फादर, एज ए अच्छा ब्रदर, एज ए अच्छा हस्बैंड कैसे रह पाया उसकी बात करो। आप देखोगे कि उस व्यक्ति का चेहरा खिल उठेगा। कितना भी गंदे से गंदा व्यक्ति होगा, कुछ तो खूबियां रही होंगी उसमें ना। आज से दोस्तों एक नियम बनाएंगे कि हम समाधान की बात करेंगे, समस्या की बात नहीं करेंगे। आज सबसे बड़ी समस्या परिवार में, रिलेशनशिप में आ रही है। उस रिलेशनशिप में मिसअंडरस्टैंडिंग के कारण बहुत से घर टूट रहे हैं। उसमें सबसे बड़ी वजह है कि हम सभी को अपने मुताबिक चलाना चाहते हैं, हम डायरेक्टर बनना चाहते हैं, हम उसको उसके सुधार सुधारने की बात करते हैं। हम कहते हैं तूने जहां नंबर एक गलती जे कर रहा है, दूसरी जे कर रहा है, तीसरी जे कर रहा है, चौथी जे कर रहा है। आप अपने आप को सुधारें, आप देखें कि मैं कौन कौन सी गलती कर रहा हूं। जिस दिन हम अपनी गलती को ढूंढ लेंगे उस दिन आप एक नए व्यक्ति बन जाएंगे। जिस दिन आप अपने आप को सुधारने की बात करने लगेंगे, आप पूरे समाज को सुधार लेंगे। पहला नंबर आपका है। आप एग्जाम्पल बने, आप सेवा करते हैं, आप guru के शिष्य हैं, आप अच्छे डॉक्टर हैं, आप अच्छे बिजनेसमैन हैं। दूसरों दूसरों को सुधारने की कोशिश नहीं करना। और दूसरी बात, अगर दूसरे ने आपको कभी डाउन करने की कोशिश किया है, दूसरों ने आपको कोई आपके साथ गलत किया है, हंस के टाल देना, उसको let go कर देना। कहीं आपसे गलती हो गई, क्षमा मांग लेना। आप देखना जिस दिन आप मन से क्षमा मांग लेंगे, मन से क्षमा कर देंगे, आप बहुत ऊंचे व्यक्ति चले जाएंगे, आप बहुत ऊंचे हो जाएंगे, आपका जो एक स्टेट है बढ़ने लगेगी। दोस्तों जैसे जैसे हमारी आध्यात्मिक स्टेट बढ़ने लगती है ना, तो हमारा सूक्ष्म शरीर बहुत पावरफुल हो जाता है। जैसे हमारा सूक्ष्म शरीर पावरफुल होता है, हमारा आज्ञा चक्रा कलेक्टिव माइंड पावरफुल होता है और हम अपने गोल को प्राप्त करने में सक्षम हो जाते हैं, अपने संकल्प को प्राप्त करने में सक्षम हो जाते हैं।
बस आज इतना ही। इसको प्रैक्टिकल रूप से करके देखें, माँ आप पे बहुत कृपा करेगी। आपके भीतर बैठी हुई माँ को, भगवान को, ईश्वर को, ईश्वर को प्रणाम करता हूँ।